हेलो गाइस, मैं हूँ दीपक और आप देख रहे हैं financial freedom with Deepak. Video का थंबनेल और टाइटल देख के आपको पता चल गया होगा कि वीडियो कौन से बारे में बनाया गया है। आज मैं आपको penny stock versus fundamental stock के बारे में बताऊंगा कि पेनी स्टॉक क्या होता है, Fundamental stock क्या होता है, किस में इन्वेस्ट करना चाहिए, किस में सबसे ज़्यादा रिटर्न्स मिलता है और किस में इन्वेस्टमेंट हमारा सेफ होता है। ये सारी बातें आपके साथ आज मैं डिस्कस करूंगा, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले अगर मैं उसकी व्याख्या कर दूं तो Pennystocks क्या होता है, तो हमारे इंडिया के अकॉर्डिंग अगर बीस रुपये के नीचे कोई स्टॉक है तो उसे पेनी स्टॉक बोला जाता है। पेनी स्टॉक यानी कि क्या, कि जो पेन दे वैसा स्टॉक, यानी कि ऑलरेडी उसमें कुछ नहीं है इसीलिए वो सस्ता मिल रहा है, उसे पेनी स्टॉक बोलते हैं। और Fundamental stock को क्या बोलते हैं कि अगर जिसका जो मार्केट कैप है बहुत अच्छी डिमांड पे है, मार्केट कैप उसका दर साल बढ़ रहा है, उसमें अच्छी ग्रोथ आ रही है, रेवेन्यू बढ़ रहा है और इन्वेस्टर उसमें इंटरेस्ट भी दिखा रहे हैं, ऐसे स्टॉक को फंडामेंटली strong stock बोला जाता है। जो हमारे इंडेक्स निफ्टी फिफ्टी में आते हैं उसे हम खास करके फंडामेंटली strong stock बोल सकते हैं। अगर ऐसे स्टॉक्स में आप इन्वेस्ट करेंगे फंडामेंटली strong stock में तो आपको डिविडेंड भी मिल सकता है। काफ़ी सारे स्टॉक ऐसे हैं जो अच्छा अच्छा डिविडेंड देते हैं, आपको एफडी के ब्याज के जितना तो आपको डिविडेंड ही मिल जाता है। और अगर आप पेनी स्टॉक meinvest करते हैं तो डिविडेंड को तो आप भूल ही जाइए। पेनी स्टॉक में लोग लालच में आके इन्वेस्ट करते हैं। मैं ऐसा नहीं बोल रहा कि आप पेनी स्टॉक meinvest बिल्कुल ही ना करें, लेकिन पेनी स्टॉक meinvest करना है तो आपको आपके अकॉर्डिंग, आपकी कैपेसिटी के अकॉर्डिंग ही इन्वेस्ट करना है, ना कि आपकी कैपेसिटी के बाहर आपको इन्वेस्ट करना है। लेकिन आप फंडामेंटली strong stock पर आप ज़रूर अच्छा निवेश कर सकते हैं according to penny stock. Fundamentally strong stock आपको दिखाएगा कि आप उसमें एक सेफ investment कर रहे हैं, उसीलिए इंडेक्स उसमें उसको ऐड किया होता है। इसलिए आप Fundamental strong stock पर पहले नज़र डालिए, बाद में अगर आपके पास उतना फंड है कि आप उसे भूल भी सकते हैं तभी आप पेनी स्टॉक पे आइए। पेनी स्टॉक भी ऐसा सिलेक्ट कीजिए जो आपका पैसा अच्छा से Multibegger कर पाए, वरना काफ़ी सारे पेनी स्टॉक होते हैं वो डूबने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। पेनी स्टॉक यानी कि पेन दे वैसा स्टॉक, तो पेन आपको चाहिए तो ही उसमें ज़्यादातर निवेश कीजिए, वरना आप अपनी कैपेसिटी के अकॉर्डिंग थोड़ा सा इन्वेस्ट ही कीजिए। पेनी स्टॉक और Fundamental stock में बड़ा रीजंस यही है कि Fundamental stock पे आपकी जो मनी है उसमें ग्रोथ धीमे धीमे होती है, लेकिन ये जो पेनी स्टॉक होता है उसमें आपकी मनी जो है वो या तो एकदम से बढ़ जाएगी या फिर एकदम से आपका ज़ीरो भी हो सकता है। तो आप उस रिस्क और रिवॉर्ड के रेशियो से देखिए। यहाँ पर कुछ सलाह नहीं है कि आप Fundamental stock ही ले इन्वेस्ट कीजिए, आपको जो करना है वो आप कर सकते हैं, लेकिन जो भी करें आप सोच समझ के ट्रेडिंग करें, investment करें।
मार्केट का यही रूल होता है। अगर आप पेनी स्टॉक पे इन्वेस्ट करते हैं आपकी कैपेसिटी के अकॉर्डिंग कीजिए। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much for watching till the time. We will see you the next video. Have a great day.